तो वेलकम बैक दिखिए अगर आप एक CSE सेंटर से अंचालक हैं और आप अपना CSE सेंटर हर्याना के अंदर चलाते हैं तो यहां पर दोस्तों मैं आपको एक सर्विस की वारे में बताने वाला हूं जो सिर्फ हर्याना वाले ही कर सकते हैं और अगर आपके पास कस्ट्मर आत प्रिखा हुआ है उस एड्रस को किस तरीके से ओनलाइन चेंज कर सकते हो ठीक है इस सिर्फ हर्याना वालों के लिए बता रहा हूं मैं तो यहां पर दोस्तों चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इस वेबसाइट पर यह है दक्षिन हर्याना बिजली वितरन निगम लिमिटेड ठीक है जितने भी हर्याना के लोग हैं तो हर्याना के सेंटर वाले हैं वह देख लेना आपको आना होगा इस वेबसाइट पर ठीक है अगर आप एक कस्टमर हैं आप खुद अपना एड्रस चेंज करना चाते हैं तो भी कर सकते हो शेस से आड किस में बात कर रहा हूं अभी ऑनलाइन आप किस तरीके से एड्रस चेंज कर सकते हो अपने बिजली बिल में ठीक है न्यू करनेक्शन पर आपको आना है इसके बाद आपके सामने यह वाला पेज खुल जाएगा यहाँ पर आपको अप्लाई पर क्लिक करना है ठीक है चली क्लिक कर लेते हैं इसके बाद यह वाला पेज खुल जाएगा यहां पर आपको applicant type में select करना है individual इसके बाद application for इसमें करना है आपको change of name ठीक है इसके बाद category में डालना है आपको domestic क्योंकि आप घर का meter है तो अगर आपका non मतलब आपका मतलब बिजनिस का meter है दुकान भी लगा पड़ा है तो non domestic करना अगर खेती के लिए meter लगवाए था आपने तो agriculture करना तो वो देख लेना आपने हिसाब से ठीक है तो domestic कर रहों है घरे बारों के लिए इसके बाद आपको यहां पर अपनी family id या फिर आधार नंबर डालन ठीक है आप चाहो तो family id भी डाल सकते हो इसके बाद है क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए जिसका भी नाम आपके अधारकार से या फिर इस family id से लिंक है बिल्ली विभाग में वो नाम यहां पर आ जाएगा ठीक है जिसे मेरा नाम आ गया है इसके बाद सेंड और टीपी डाल दोगे यहां पर मैंने से के ओटीपी डाला था यह वाला ठीक है अब दोस्तों आप इन में आप मैंसे कोई ने को भी बोलेगा सोच रहा होगा कि भाई यह तो जो हम फार्म भर रहे हैं वह बर रहे हैं नाम चेंज का देखिए मैंने अभी उपर चेंज ओफ नेम स्ले जो सब्सक्राइब कर दोद है तो इसने बोला था मुझे कि मैं बिजली दफतर गया था अब बिजली दफतर वारे ने में बोला है कि ऑनलाइन चेंज कर वालो रिक्वेसट डाल दो हम चेंज कर देंगे ठीक है जब कि दोस्तों ऑनलाइन में देखो शृफ क्या लिखा रह रहें थे लड़की बीशाय था उसने बोला था कि आपको जो एड्रस मुझत ड़ारे εν का वह फिर मैंने उसको बोला कि मैं हम बाइन जब हम ऑनलाइन चेंज आफ-नेंप टाल रहे हैं तो हमारा एड्रड एड्रस है जो हमारे फ्राइन लिखा हुआ है यह एड्रस एडिटेवल है मतलब में इसमेडिट करूंगा इसको अगर मैं हे बने बोला कि मीज स्थी उनमें आप zarogar करके देख लो अगर अगर अधरस एडिट हो रहा है तो आप करके देख लो मेΜए तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि आप इस तरीके से ट्राइब कर सकते हो ठीक है वैसे कनफॉर्म नहीं है पर यह ट्राइब कर सकते हो क्यूंकि भाई देखो बिजली दफ्तर वाले भी यह बोल रहे हैं कि भी यह ऑनलाइन कर वाओ मैं भी बूल रही है कि आप एक बार ट्राइ कर सकते हो त्राइ में दूस्तों क्या करना आपको बाकी कुछ नहीं छेड़ना सिर्फ आपको एड्रेस चेंज करना अपना जो आपका एड्रस वाला जो सही एड्रस है वो डाल दीजी आप जो हाउस नंबर सही है जो भी आपको तो यह बोला है यह मतलब बोला एक ट्राइक कर लेना और जो कस्ट्मर आया था उसने भी बोला है कि वह बिजी बोड़ वाले भी यह कहे रहे हैं तो यह हो गए आपका इसके बाद उसनों आपको आना है नीचे आशा कुछ भड़ देना ऐडरस खाले आडरस बनना अगर आप तो यह बाद आपको आना है नीचे आपको आपको लगाना पड़ेंग यहाँ पर दोफस्टों देखिए आपको एडरस प्रूफ में क्या लगाना है सबसे पहले फोटो आजयेगी आपकी फोटो है ठीक है पतास के वी तक की इसके बाद है प्रूफ औफ और शिप तो यहा आपको रजिस्टरी पर लिखाऊना चाहिए तो वो रजिस्ट्री डालना प्लस में आप एक एफिडविट बनवा के लाना कोट में जाके वहाँ पर उनको बोल देना कि सर मुझे बिजली अपने बिजली के बिल में एड्रस चेंज करना है उसकी एक एफिडविट बना दो तो वो बना देंगे आपको बना के देंगे ठीक है वो मनला रजिस्ट्री और वो साथ में लगा के अट्रेज करके आप यहां पर अपर अप यहां पर नमर आ जाएगा आपके जो मीटर का नमर है डिए आप सकते इसको तो अब दोस्तों यह सब कुछ कर लिया आपने इसके बाड़ आपकी फीस कटेगी चाट लेना उसके बाद आपको कहीं नहीं जाना मतलब इससे फॉर्म को निकल वा कि आपको कहीं लेंगा कि यह नहीं जाना कि आपना कि आप उनलाइन किया है अब दुस्तों कुछ दिनों बाद आपको विट करना है उसके बाद चेक करना है हो सकता आपका बेल जी का विल जो जो यह चेंज हो जाए ठीक है तो तो मैं आपको बता आहां और वैसे देखा जाए तो तो दोस्तों उस भी आफ पर कहा रहा हूं में आप इसको राइ कर सकते हो ठीक है दोस्तों तो अगर आप दुकान वाले हो या फिर कस्टमर हो तो इस वीडियो लाइक भी कर देना है और खुछ भी आपको डाउट हो तो कमेंट कर देना थेंक्यो वरी मच